तो ठीक है, फिर आज हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं NUCLEAR ENERGY से। इम्पॉर्टेंट पार्ट है ये, और इसमें से मतलब नॉर्मली आप देखो कि ये हर पीसीएस और आईएएस हर एग्जाम में इसमें कुछ ना कुछ ज़रूर पूछ लिया जाता है, और वैसे भी क्लीन एनर्जी के लिए ये एक इम्पॉर्टेंट पार्ट है। तो आप NUCLEAR ENERGY को ध्यान रखना। NUCLEAR ENERGY बेसिकली होती क्या है, NUCLEAR ENERGY आती कहाँ से हमारे पास, तो आपको ये ध्यान रखना है कि एटम का एक न्यूक्लियस होता है। हर बॉडी हम लोग जानते हैं कि इसके अभी तक ये माना था कि जो स्मॉलेस्ट पार्टिकल है वो क्या है, एटम है, और एटम के अंदर ऐसे इलेक्ट्रॉन्स होते हैं जो अलग-अलग ऑर्बिट में इसके घूमते रहते हैं न्यूक्लियस के चारों तरफ। तो ये हमारे पास न्यूक्लियस है और इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो चारों तरफ इसमें घूमते रहते हैं राउंड द न्यूक्लियस। न्यूक्लियस में दो रहता है, एक प्रोटॉन होता है और दूसरा न्यूट्रॉन होता है। न्यूट्रल, न्यूट्रॉन पे न्यूट्रल होता है, उस पर कोई चार्ज नहीं होता, और प्रोटॉन पॉजिटिवली चार्ज होता है। प्रोटॉन क्या है, वो पॉजिटिवली चार्ज होता है, प्रोटॉन पॉजिटिवली चार्ज है और न्यूट्रॉन न्यूट्रल रहता है। ये ध्यान रखेंगे हम सब लोग, न्यूट्रॉन न्यूट्रल है और प्रोटॉन पॉजिटिवली चार्ज है। और इलेक्ट्रॉन्स जो से हैं वो बाहर रहते हैं न्यूक्लियस के, and they keep on rotating around the nucleus. ठीक है, न्यूक्लियस के चारों तरफ घूमते रहते हैं और इन पे नेगेटिव चार्ज होता है, ये नेगेटिवली चार्ज होते हैं। अच्छा, ये जो कंसेप्ट है ये ओल्ड कंसेप्ट हुआ करता था। आज की डेट में क्या आया था कि इलेक्ट्रॉन जो से इलेक्ट्रॉन क्लाउड के रूप में रहते हैं and they keep on moving between. ऐसी न्यूक्लियस के अंदर जो है न्यूट्रॉन और प्रोटॉन होते हैं, न्यूट्रॉन होते हैं और प्रोटॉन होते हैं, और ये charge particle they keep on moving within the within the boundaries of the nucleus. ठीक है, एक इलेक्ट्रॉन क्लाउड के रूप में, सब न्यूक्लियस पार्टिकल के क्लाउड के रूप में एग्जिस्ट करते हैं। तो न्यूक्लियस के अंदर ही कन्फाइंड रहते हैं ये। जैसे ही अपने न्यूक्लियस की बाउंड्रीज पर पहुँचते हैं, बाउंड्रीज पर फेस इनफाइनाइट पोटेंशियल, बाउंड्रीज पर, ठीक है, at the boundaries of the nucleus they face infinite potential. यहाँ पर इनफाइनाइट पोटेंशियल होता है। इनफाइनाइट पोटेंशियल होने की वजह से क्या होता है कि ये इनको रोक देता है बाहर निकलने से। तो न्यूट्रॉन और प्रोटॉन जो है वो न्यूक्लियस के अंदर रहते हैं, इलेक्ट्रॉन इसके चारों तरफ घूमते रहते हैं, दे कीप ऑन रोटेटिंग। आपको केवल ये ध्यान रखना है कि इसलिए जो ये पार्ट है इसके दो हो जाते हैं, इससे अलग-अलग। एक एटॉमिक जैसे एक्सरेज वगैरह है वो हम लोग कहाँ से प्रोड्यूस करते हैं, वो एटॉमिक फिजिक्स का पार्ट आया था, मतलब जिसमें एक्सरेज को प्रोड्यूस करने के लिए बाहर से हम लोग एक एक्साइटिंग पोटेंशियल देते हैं और किसी भी इलेक्ट्रॉन को रिमूव करवा देते हैं। ये ध्यान रखना है, किसी भी इलेक्ट्रॉन को they are removed from their orbit. ठीक है, ये इलेक्ट्रॉन जो सा क्या है, जैसे यहाँ पर इनको कहते हैं के एल एम एन शेल, अलग अलग शेल हैं, के एल एम, इसके बाहर वाला एन, तो अलग अलग शेल्स हैं ये।
ठीक है, के एल एम एन ऐसे शेल्स हैं और जब बाहर आ जाते हैं तो आउटसाइड ऑफ द एटम जो पोटेंशियल एनर्जी है वो क्या हो जाती है, वो ज़ीरो हो जाती है और यहाँ पे पोटेंशियल क्या हो जाता है, that also becomes zero. Atom के बाहर पोटेंशियल ज़ीरो होता है और पोटेंशियल एनर्जी भी ज़ीरो होती है। अभी आपको ये ध्यान रखना है, हमारे को केवल यहाँ पर ये ध्यान रखना है कि एक्सरेज कैसे प्रोड्यूस की जाती हैं। एक्सरेज में इलेक्ट्रॉन्स को एटम के किसी ऑर्बिट से बाहर निकाल दिया जाता है और वहाँ पर एक वैकेंसी क्रिएट हो जाती है और उस वैकेंसी को, मतलब जो खाली जगह हो जाती है, इसको फिल करने के लिए ऊपर से कोई इलेक्ट्रॉन नीचे की ओर जंप लगाता है और जितना इन दोनों का पोटेंशियल डिफरेंस होता है ना, दो ऑर्बिट्स के बीच में जो पोटेंशियल, उतनी एक वेव जो सी है, रे जो सी है बाहर निकलती है, जिसको एक्सरे कहते हैं। तो दो तरह की एक्सरेज होती हैं जो हमारे को ध्यान रखनी है, एक सॉफ्ट एक्सरेज होती हैं और दूसरी हार्ड एक्सरेज होती हैं। सॉफ्ट एक्सरेज कहाँ से आती हैं? सॉफ्ट एक्सरेज आती हैं जब ऊपर से, जैसे हमने मान लिया कि किसी ऊपर वाले शेल से किसी इलेक्ट्रॉन को रिमूव करवाया, यहाँ पर एक्साइटिंग पोटेंशियल देकर या आयनाइजेशन पोटेंशियल दे करके इस इलेक्ट्रॉन को यहाँ से बाहर निकाल दिया, तो ऊपर से या कहीं से एक इलेक्ट्रॉन आकर के इस वैकेंसी को फिल करता है, ठीक है। तो इसकी एनर्जी कम होती है, तो इस तरह की रेज जो सी हैं वो सॉफ्ट एक्सरेज होती हैं। आपको केवल इतना ध्यान रखना है, जब इलेक्ट्रॉन को रिमूव किया जाता है किसी ऑर्बिट से और उसको फिल करने के लिए, उसको फिल करने के लिए ऊपर से कोई इलेक्ट्रॉन आता है और पोटेंशियल डिफरेंस जब कम होगा तो सॉफ्ट एक्सरेज प्रोड्यूस होंगी, जब पोटेंशियल डिफरेंस ज़्यादा होगा तो हार्ड एक्सरेज प्रोड्यूस होंगी। सॉफ्ट एक्सरेज का यूज़ कहाँ पे किया जाता है? सॉफ्ट एक्सरेज कहाँ पर यूज़ करते हैं? सॉफ्ट एक्सरेज जो सी हैं they are use, soft X-rays जो सी हैं ये बॉडी चेकअप के लिए जो हम लोग करते हैं ना, ये बॉडी के लिए किया जाता है। और हार्ड एक्सरेज कहाँ पर करते हैं? हार्ड एक्सरेज का यूज़ किया जाता है जैसे ऑयल एक्सप्लोरेशन के लिए, ज़मीन में कहीं पर कोई आपने पता लगाना है कि कोई, कोई रिजर्व्स है, ऑयल रिजर्व्स है, कुछ है, या कुछ इस तरह की चीज़ों को पता लगाना होता है, तो उसके लिए हम लोग हार्ड एक्सरेज यूज़ करते हैं। तो एक्सरेज कितने तरह की होती हैं? दो तरह की होती हैं, soft X-rays and hard X-rays. Soft X-rays body examination के लिए यूज़ किया जाता है, हार्ड एक्सरेज का यूज़ किया जाता है कहीं पर सेस्मिक एक्टिविटी का पता लगाने के लिए, अर्थ में कहीं कोई सेस्मिक एक्टिविटी हो रही है या ऑयल रिजर्व्स के बारे में आपको पता लगाना है, या इन सब चीज़ों के लिए हार्ड एक्सरेज यूज़ की जाती हैं। हार्ड एक्सरेज की जो होती है वो क्या होती है? हार्ड एक्सरेज की वेवलेंथ क्या होती है? That is one angstrom and below, एक एंगस्ट्रॉम और बिलो होती है, इक्वल टू और लेस देन। और सॉफ्ट एक्सरेज जो है that is more than और equal to ten angstrom. Soft X-rays की वेवलेंथ कह रहा हूँ मैं, क्या कह रहा हूँ मैं? वेवलेंथ। अब हम लोग Nuclear ENERGY के बारे में बात कर रहे हैं। Nuclear ENERGY, मैंने थोड़ा आपको एनर्जी कह सकते हैं हम लोग, जिसमें से हम लोग एक्सरेज वगैरह प्रोड्यूस कर रहे हैं।
अब आती है Nuclear ENERGY। Nuclear ENERGY कहाँ से प्रोड्यूस होती है? That is produced when the protons and neutrons are made to emanate from the nucleus. जब न्यूक्लियस को हम लोग, न्यूक्लियस है ना, न्यूक्लियस के अंदर क्या है, न्यूट्रॉन और प्रोटॉन है, जब हम इस न्यूक्लियस को ब्रेक करेंगे तो there will be release of huge amount of energy. ये जो एनर्जी आती है ये बहुत बड़ी मात्रा में होती है, बहुत ह्यूज होती है। This energy is called as nuclear energy and this can be used both for constructive as well as destructive purpose. मतलब आप इसे एटम बॉम्ब भी बना सकते हैं और न्यूक्लियर रिएक्टर भी चला सकते हैं। न्यूक्लियर रिएक्टर आपको क्लीन एनर्जी देंगे और एटम बॉम्ब आपका मतलब बहुत बड़ी उसका जो सा वो नुकसान करेंगे। तो इट डिपेंड्स। तो ये न्यूट्रॉन और प्रोटॉन कहाँ पर रहते हैं? They stay inside the nucleus. यहाँ तक किसी को कुछ पूछना हो तो पूछ सकते हो। अच्छा, अब Nuclear ENERGY प्रोड्यूस करने के लिए जो मटेरियल यूज होता है उसको कहते हैं हम रेडियो एक्टिव मटेरियल। रेडियो एक्टिव मटेरियल कहते हैं इसको। रेडियो एक्टिव मटेरियल के कोई एग्जाम्पल जैसे यूरेनियम, यूरेनियम के दो आइसोटोप्स होते हैं, यूरेनियम 235 एंड यूरेनियम 238, और प्लूटोनियम यूरेनियम 239 या 240 प्लूटोनियम। और तीसरा एक और यूज किया था Thorium. वैसे लेड का, लेड के ना तीन आइसोटोप होते हैं। लेड के जो आइसोटोप लेड 210 होता है वो रेडियो एक्टिव की कैटेगरी में आता है। आपको केवल ये ध्यान रखना है, हमारे पॉइंट ऑफ व्यू से ये तीन इंपॉर्टेंट है। रेडियो एक्टिव मटेरियल के तीन isotopes, uranium 235, uranium 238, 239 plutonium and 232 thorium. ठीक है, तो इसमें कंसेप्ट हम लोग यूज करते हैं बाइंडिंग एनर्जी का, इसको भी ध्यान रख लेना, बाइंडिंग एनर्जी। अच्छा, बाइंडिंग एनर्जी क्या होती है? Binding energy is the amount of energy required to keep the constituent particles of the nucleus within its boundaries. ठीक है, न्यूक्लियस के जो कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स को, पार्टिकल्स को आपस में बाइंड करके रखने के लिए जिस, जितने एनर्जी की जरूरत होती है उसको बाइंडिंग एनर्जी कहते हैं। ये दो, इसकी डेफिनेशन दो तरह की हो जाती है। बाइंडिंग एनर्जी आप दूसरे कंटेक्स्ट में भी कह सकते हैं, the amount of energy required to separate the constituent particles of the nucleus. ठीक है, न्यूक्लियस के जो कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स हैं उनको एक दूसरे से दूर ले जाने के लिए जितनी एनर्जी की जरूरत होती है that is called as binding energy of the nucleus. मतलब जितनी अमाउंट ऑफ एनर्जी हमारे को किसी न्यूक्लियस को फोड़ने के लिए चाहिए, तोड़ने के लिए चाहिए, that is called as binding energy. तो Nuclear ENERGY बेसिकली इसमें हम लोग एक कंसेप्ट यूज करते हैं which is the concept of radioactivity. So radioactivity क्या होता है? Radioactivity is basically a process of continuous emission of alpha beta and gamma rays. Alpha beta और गामा रेज का जो कंटिन्यूअस एमिशन होता है, alpha beta and gamma rays, इसमें अल्फा पे पॉजिटिव चार्ज होता है, बीटा पे नेगेटिव होता है और गामा रेज न्यूट्रल होती हैं।
ठीक है, अल्फा रेज जो से हैं ये हैवीएस्ट होते हैं, कम होते हैं, हल्की होती हैं, लाइट, और ये मासलेस ही होते हैं एक तरह से। इनमें सबसे ज़्यादा एनर्जेटिक क्या है, दैट इज़ गामा रेज, सबसे ज़्यादा एनर्जेटिक होते हैं। इनकी पेनिट्रेटिंग पावर सबसे ज़्यादा होती है, ठीक है, they have the highest penetrating power, लेकिन इनकी आयनाइजेशन पावर नहीं होती इसके अंदर, they have zero ionization power. Gamma rays, alpha, alpha rays में मैक्सिमम आयनाइजेशन पावर होती है, ionization power is maximum, IO ionization power is maximum in case of gamma rays, लेकिन इनकी लीस्ट होती है पेनिट्रेटिंग पावर, ठीक है। बीटा रेज इन दोनों के बीच में होती है दोनों तरह से। पेनिट्रेशन पावर का मतलब होता है किसी भी कोई एक ऑब्जेक्ट है, इसको इससे टकराया और इसको इसके पास जाके ये आयनाइजेशन, ये पेनिट्रेशन पावर है। आयनाइजेशन पावर का मतलब ये होता है कि जैसे किसी भी पार्टिकल जैसे एटम से टकराया, ठीक है, इसके इलेक्ट्रॉन्स जो भी हम बात कर रहे थे, ये पार्टिकल इससे टकराया और इससे उसने इस इलेक्ट्रॉन को बाहर कर दिया उठाकर, तो ये आयनाइज हो जाएगा पॉजिटिव। अभी न्यूट्रल एटम है, जब ये हो जाएगा ऐसा तो क्या हो जाएगा, ये एटम जो है हमारा पॉजिटिवली चार्ज हो जाएगा। इसको आयनाइजेशन पावर कहते हैं, this is called as ionization power. तो सबसे ज़्यादा पेनिट्रेशन पावर किसकी है, gamma rays have maximum penetration power, लेकिन गामा रेज की आयनाइजेशन पावर जो सी है ये मिनिमम या जीरो होती है, मिनिमम या जीरो है ये। Maximum ionization power gamma rays की मैक्सिमम है ये। इसी तरह से अल्फा पार्टिकल के लिए हम लोग कह रहे थे, अल्फा पार्टिकल की आयनाइ पेनिट्रेशन पावर मिनिमम होती है, जीरो तो नहीं होती लेकिन मिनिमम होती है। लेकिन आयनाइजेशन पावर इन तीनों पार्टिकल्स में से क्या होती है, अल्फा की वो मैक्सिमम होती है। ये आपको ध्यान रखना है, बीटा की इन दोनों के बीच में होती है। इसके बाद नेक्स्ट है रेडियो एक्टिव डिके क्या होता है, what is radioactive decay. Radioactive decay is basically, uh, जो है इसका एक लॉ है जिसको रेडियो एक्टिव डिके लॉ कहते हैं, रेडियो एक्टिव डिके लॉ या रदरफोर्ड सोडी लॉ। क्या कहते हैं इसको, रदरफोर्ड सोडी लॉ, ठीक है। तो ये लॉ क्या कहता है, ये कहता है the rate of radioactive disintegration at any time is directly proportional to the number of active atoms in the sample at that instant of time, ठीक है। तो रेडियो एक्टिव डिसइंटीग्रेशन जो है किसी भी समय पर किसके ऊपर डिपेंड करता है, नंबर ऑफ एक्टिव एटम्स के ऊपर डिपेंड करता है, किसी भी इंस्टेंटेनियस टाइम के ऊपर, मतलब किसी भी समय पर उस समय कितने या उस इंस्टेंट ऑफ टाइम पर कितने एक्टिव एटम्स हैं उसके ऊपर डिपेंड करता है। तो जो लोग नहीं समझ पा रहे हैं वो केवल ये ध्यान रखना, वो ये कहता है कि Radioactivity जो सी है या रेडियो एक्टिव डिसइंटीग्रेशन या rate of radioactive disintegration is directly proportional to the number of active atoms in the sample at that instant of time. ठीक है, जितने तो रेडियो एक्टिव डिसइंटीग्रेशन जो है वो क्या होता है, धीरे धीरे करके समय बीतने के साथ साथ क्या होगा, डिक्रीज होता है। ये ध्यान रखिए, radioactive disintegration with the passage of time decreases, ये भी आप सब लोगों ने ध्यान रखना है। तो अल्फा बीटा गामा रेज के बारे में आपने जान लिया है, तो आपने ये भी ध्यान रख लिया कि जो न्यू ये हैं क्या होते हैं, अलग-अलग पार्टिकल्स हैं which resides inside the nucleus. अच्छा, अब Nuclear ENERGY के बारे में हम बात कर रहे हैं, तो अब हमारे लिए जो और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता that is about Nuclear ENERGY. अब Nuclear ENERGY आपको ध्यान रखना है, this is of two type, दो तरह की होती है, एक Nuclear Fusion होता है और दूसरा न्यूक्लियर फिशन होता है। इंडिया की जो Nuclear ENERGY प्रोग्राम है, they are mostly they are based on, जबकि अभी Nuclear Fusion के ऊपर भी काम हो रहा है, इस एनर्जी के ऊपर भी, लेकिन मोस्टली अभी तक जो से हैं दे आर बेस्ड ऑन, ज़्यादातर mostly they are based on nuclear fission. जो इंडिया के न्यूक्लियर रिएक्टर्स हैं they are based on nuclear fission. Nuclear fission में क्या होता है, इसमें हैवी न्यूक्लियस जो से हैं they are broken up into lighter ones. Heavy nucleus लिख लो इसमें, in nuclear fusion heavy nuclei are broken up into lighter one, और it is the process of splitting of large radioactive nuclei into smaller ones. So it stands for the splitting of disintegration of la-, large radioactive nuclei into smaller ones, and in this process huge amount of energy is released. देखो कि एक सिंगल फ्यूजन में, एक एटम के फ्यूजन में approximately 200 million electron volt of energy is released. 200, एक एटम के फ्यूजन में 200 million electron volt of energy is released. ठीक है, तो आप अपने आप आइडिया लगा लीजिए कि जैसे हमारे पास एक ग्राम, केवल एक ग्राम यूरेनियम है 235, तो कितनी एनर्जी रिलीज होगी? एक ग्राम एटम के अंदर कितने एटम्स होंगे यहाँ पर? 1 gram atoms contains how many number of atoms of uranium? ये एवोगाड्रो नंबर होता है 6.03 into ten to power 23, 6.03 into ten to power divided by 235 into 200 million electron volt. मतलब इतनी बहुत कहने से मतलब आपको केवल ये ध्यान रखना है कि बहुत बड़ी मात्रा के अंदर एनर्जी जो सी है वो रिलीज होती है एक ग्राम एटम से। तो एक किलोग्राम से कितनी हो जाएगी? एक किलोग्राम एटम से कितनी रिलीज होगी? इसको टेन टू पावर थ्री से और मल्टीप्लाई कर दो, क्योंकि एक, एक किलो में कितने ग्राम होते हैं?
हजार ग्राम हो गया ना, इंटू टेन क्यू थ्री, तो एक ग्राम एटम है। मतलब आपको ये ध्यान रखना है कि very huge amount of energy release when an atom is exploded. Nuclear fission में क्या किया जाता है, हैवी न्यूक्लियस को they are broken up into lighter ones and huge amount of energy is released. Huge amount of energy is released. Heavy, heavy nucleus is broken up into lighter ones, which leads to the emission of huge amount of energy. एक चीज ध्यान रखने की यूरेनियम के दो आइसोटोप्स होते हैं, यूरेनियम 235 मैंने आपको अभी बताया था और यूरेनियम 238, और नेचर में ये पाए जाते हैं one is to one thirty seven के रेशियो में, one is to one thirty seven. मतलब अगर आप एक सौ अड़तीस मान लिया 138 ग्राम अगर आपके पास निकला तो उसमें एक ग्राम यूरेनियम 235 होगा और बाकी जो सा है 137 238 यूरेनियम होगा। आपको ध्यान रखना है, इसको कहते हैं हम लोग, इस यूरेनियम को कहते हैं रेक्टिफाइड यूरेनियम, रेक्टिफाइड। और ये इनरिच्ड यूरेनियम होता है, इनरिच्ड, रेक्टिफाइड और enriched uranium, and this is of atom bomb quality. ये एटम बॉम्ब बनाने के काम आएगा यूरेनियम 235। तो यूरेनियम 235 एटम बॉम्ब में यूज होता है, बहुत हाई ग्रेड होगा। और दिस इज अनरेक्टिफाइड, इसका यूज न्यूक्लियर रिएक्टर्स में किया जाएगा। This is use in uranium 238 is use in nuclear reactors. अब एक चीज आपको ध्यान रखनी है, एटम बॉम्ब के लिए उसमें चेन रिएक्शन स्टार्ट करने के लिए, न्यूक्लियर फिशन प्रोसेस स्टार्ट करने के लिए, न्यूक्लियर फिशन प्रोसेस स्टार्ट करने के लिए या चेन रिएक्शन स्टार्ट करने के लिए यूरेनियम 235 में even the energy of a stray neutron is more than sufficient. कोई भी चार्ज पार्टिकल आकर यहाँ तक कि यहाँ की न्यूट्रल पार्टिकल जिसमें एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट की भी एनर्जी होगी, कितनी, बहुत कम एनर्जी, 1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट मतलब वेरी लेस एनर्जी इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन और any particle can start nuclear chain reaction. इसमें बेरियम क्रिप्टॉन या कुछ भी निकल सकते हैं और एक से तीन न्यूट्रॉन्स बनते हैं, 3 0 न्यूट्रॉन 1, ठीक है, तीन तीन न्यूट्रॉन जो से हैं वो बन जाते हैं। ऐसे चेन रिएक्शन शुरू होती है, जैसे एक, एक से फिर ये तीन हुए, ये न्यूक्लियर फिशन प्रोसेस के अंदर होता है, फिर आगे, ठीक है, और ऐसे फिर तीन तीन आगे, इनके हर एक तीन के आगे फिर तीन तीन, और ये सब जो है फ्रैक्शन ऑफ सेकेंड में होता है, within a fraction of second this all process, मतलब अरबों खरबों की संख्या में जो से हैं एक्सप्लोड हो जाते हैं एटम्स और बहुत ह्यूज अमाउंट ऑफ एनर्जी जो है वो रिलीज होती है। तो न्यूक्लियर फिशन प्रोसेस आप लोग समझ चुके हैं। न्यूक्लियर फिशन प्रोसेस में हैवी न्यूक्लियाई जो से हैं अब इसमें हम लोग ये देख रहे हैं कि जो एटम एटम बॉम्ब है उसके लिए तो कोई भी एक स्ट्रे इलेक्ट्रॉन आकर के इसमें एक्सप्लोजन स्टार्ट कर सकता है, मतलब चेन प्रोसेस स्टार्ट कर सकता है। तो इसमें दो तरह के प्रोसेस की बात कर रहे थे हम लोग, एक Nuclear Fusion के बारे में और न्यूक्लियर फिशन के बारे में। अभी हमारी बात जो है वो न्यूक्लियर फिशन के ऊपर चल रही थी। तो न्यूक्लियर फिशन प्रोसेस में एटम बॉम्ब के लिए तो ठीक है, आपको ये ध्यान रखना है कि बहुत कम एनर्जी का कोई इलेक्ट्रॉन भी आकर के या कोई कम एनर्जी का कोई भी पार्टिकल आकर के यहाँ पर इस प्रोसेस को, न्यूक्लियर फिशन प्रोसेस को स्टार्ट करवा सकता है। लेकिन ये रेक्टिफाइड यूरेनियम केस में, लेकिन अनरेक्टिफाइड यूरेनियम के केस में कैसे होगा? तो इसमें भी एक्सप्लोजन प्रोसेस होता है, लेकिन यहाँ पर जो रिएक्शंस होती हैं वो क्या होती हैं, देखो जो पहला वाला प्रोसेस था एटम बॉम्ब में एक बार चेन रिएक्शन स्टार्ट कर दी तो फिर हम लोग कुछ कर नहीं सकते, उसको कहते हैं कंट्रोल चेन रिएक्शन। लेकिन यूरेनियम 238 के केस में जहाँ पर अनरेक्टिफाइड प्रोसेस को हम लोग स्टार्ट करते हैं वहाँ पे नॉर्मली कंट्रोल्ड चेन रिएक्शंस की जाती हैं जो कि न्यूक्लियर रिएक्टर्स के अंदर होती हैं। तो न्यूक्लियर रिएक्ट एटम बॉम्ब के अंदर अनकंट्रोल्ड चेन रिएक्शन होती है, न्यूक्लियर रिएक्टर्स के अंदर कंट्रोल्ड चेन रिएक्शंस होती हैं। न्यूक्लियर रिएक्टर्स के अंदर क्या होती है, कंट्रोल्ड चेन रिएक्शंस होती हैं। तो इसमें हमारे को क्या करना, क्या होता है, इसमें भी किसी भी एक पार्टिकल से लाके आप इस प्रोसेस को स्टार्ट कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर क्या चाहिए कि ये जो न्यूट्रॉन आ रहा है ना यहाँ पर, अगर ये अनरेक्टिफाइड है जैसे यूरेनियम 235 है, इसमें भी चेन रिएक्शन स्टार्ट होगी, लेकिन the in that case the energy of neutron should be of the order of 1.10 million electron volt, कम से कम इतनी एनर्जी का चाहिए। वहां पर एक इलेक्ट्रॉन दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट का, यहाँ पे उससे लगभग 10 लाख गुना हो जा रहा है। कम से कम 1.01 मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट एनर्जी का न्यूट्रॉन इससे अगर टकराएगा तब यहाँ पर फिशन प्रोसेस स्टार्ट होगा, बेरियम क्रिप्टॉन और फिर आगे न्यूट्रॉन वगैरह जो से हैं वो प्रोड्यूस करे, करेगा ये न्यूक्लियर फिशन। अगर हमारे को न्यूक्लियर चेन रिएक्शंस मतलब न्यूक्लियर रिएक्टर्स के अंदर स्टार्ट करनी होती है तो क्या करते हैं, for that we required to initiate the chain reaction we require a particle having energy of the order of at least 1.01 million electron volt. अगर इससे कम एनर्जी का इलेक्ट्रॉन होगा या कोई भी पार्टिकल हो सकता है, वो किसी भी पार्टिकल से कर सकते हैं, लेकिन मास पार्टिकल होना चाहिए, उस, उसमें मास होना चाहिए। तो आपको ये बात ध्यान रखनी है कि उसकी एनर्जी कम से कम 1.01 मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट है। ये सब चीज़ें पूछी हुई हैं पिछले सालों में, आपसे घुमा फिरा करके फिर दोबारा से कैसे भी पूछ सकता है, तो आपको ये ध्यान रखना है। तो यूरेनियम 238 एक न्यूट्रॉन जो है जिसका 1.01 मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट एनर्जी होगी, वो आकर के इससे स्ट्राइक करेगा और ऐसे पार्टिकल्स। आपको ध्यान रखना है कि कंट्रोल चेन रिएक्शन कहाँ पर होती है, न्यूक्लियर रिएक्टर्स में। एटम बॉम्ब में क्या होती है, अनकंट्रोल्ड चेन रिएक्शन होती है। एटम बॉम्ब के लिए ये चेन प्रोसेस स्टार्ट करने, न्यूक्लियर फिशन प्रोसेस स्टार्ट करने के लिए हमारे को कितने एनर्जी का इलेक्ट्रॉन या कोई भी पार्टिकल चाहिए, बहुत लो एनर्जी पार्टिकल से हमारा काम चल जाएगा। लेकिन न्यूक्लियर रिएक्टर्स के अंदर जो है, जहाँ पे यूरेनियम 238 यूज़ किया जाता है या और दूसरे प्लूटोनियम वगैरह हम लोग यूज़ करते हैं, तो उसमें हमारे को बेसिकली एक हाईली एनर्जेटिक पार्टिकल चाहिए होता है चेन रिएक्शन को स्टार्ट करने के लिए। ये आपको ध्यान रखना है। इस रिएक्शन को याद रखो ना रखो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, बस आपको ये जो काम की बात है वो ध्यान रखनी है। ये बात तो समझ में आ गई, चलो एटम बम के अंदर तो हो जाएगा ये सब। इसके अंदर कैसे स्टार्ट करेंगे हम लोग न्यूक्लियर रिएक्टर में लाने के लिए, इसको एनर्जी को कैसे स्टार्ट करेंगे, तो ये हम लोग अब देखते हैं। यहाँ पर एक टर्मिनोलॉजी यूज़ करेंगे हम लोग, अभी वो टर्मिनोलॉजी हम लोग यूज़ कर रहे हैं। यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, इसमें पार्टिकल एक्सेलरेटर्स का यूज़ किया जाता है। ठीक है, अब जैसे न्यूक्लियर रिएक्टर है ना, न्यूक्लियर रिएक्टर में आप अगर वैसी कोई भी इलेक्ट्रॉन को इंसर्ट, इंसर्ट करवा देंगे तो कुछ भी नहीं होगा, वो प्रोसेस स्टार्ट नहीं होगा। तो उस केस में क्या किया जाता है, हम लोग पार्टिकल एक्सेलरेटर्स का यूज़ करते हैं। तो आप देखिए ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, particle accelerators are used to enhance the energy of particles. ठीक है, ये पार्टिकल्स मैंने इसलिए कह दिया कि कोई भी हो सकते हैं, ये न्यूट्रॉन भी हो सकते हैं, प्रोटॉन भी होते हैं, डिपेंड करता है। इसमें बीटाट्रॉन यूज़ किया जाता है, लीनियर पार्टिकल एक्सेलरेटर यूज़ करते हैं, और एक हमारे लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो साइक्लोट्रॉन है। तो साइक्लोट्रॉन हम लोग यहाँ पर यूज़ करते हैं। ठीक है, so this cyclotron is a particle accelerator which produces very high energy particle that are inserted into the nuclear reactor, that are inserted into the nuclear reactor to initiate the nuclear chain reaction. ठीक है, न्यूक्लियर चेन रिएक्शन को स्टार्ट करने के लिए साइक्लोट्रॉन जो है वो पार्टिकल को एनर्जी देता है। ठीक है, नॉर्मली क्या होता है, ये पार्टिकल एक्सेलरेटर ऐसे दो डी टाइप के रहते हैं, इनके बीच में एक जगह रहती है यहाँ पर, यहाँ से हम लोग इंट्रोड्यूस कराते हैं किसी भी चार्ज पार्टिकल, जैसे प्रोटॉन को करेंगे, और फिर इनकी एनर्जी लगातार इंक्रीज होती रहती है। इसका एक प्रोसेस है, उसकी आपको ज़्यादा जानने की जरूरत नहीं है, अभी आप केवल इतना ध्यान रख लो। जब इसकी सफिशिएंट अमाउंट ऑफ एनर्जी हो जाती है तो इसको यहाँ से निकाल करके न्यूक्लियर रिएक्टर के अंदर डाल दिया जाता है और ये न्यूक्लियर चेन रिएक्शन स्टार्ट हो जाती है। इसको कहते हैं, पार्टिकल एक्सेलरेटर को कहते हैं हम लोग साइक्लोट्रॉन। इसका अपना एक प्रोसेस होता है, जीएस के लिए हमारे को केवल इतना ही जानना काफ़ी है। तो साइक्लोट्रॉन जो सा है, अब इसमें आपको बस ये ध्यान रखना है कि साइक्लोट्रॉन में हम लोग इलेक्ट्रॉन्स को यूज नहीं करते हैं, electrons are not use as particle. ठीक है, तो क्या करते हैं इसमें केवल हैवी पार्टिकल्स को यूज करते हैं, only heavy particles are used. Electrons are because, because of their low mass इलेक्ट्रॉन्स के पास जो मास है ना वो बहुत कम होता है। तो मास कम होने की वजह से क्या होता है कि they very soon achieve relativistic speed, उनकी स्पीड बहुत ज़्यादा हो जाती है, रिलेटिविस्टिक स्पीड को वो पहुँच जाते हैं जल्दी। They soon achieve relativistic speed due to their low mass. Relativistic speed का मतलब they achieve the speed almost near to the speed of light, और वहाँ जाकर के इनका मास बहुत ज़्यादा हैवी हो जाता है। सो, जब इनका मास बहुत ज़्यादा हैवी हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, it becomes very difficult for them to carry on. तो इसलिए इलेक्ट्रॉन्स को यूज़ नहीं किया जाता। आपको ध्यान रखना है कि साइक्लोट्रॉन में nuclear chain reaction nuclear reactor के अंदर स्टार्ट करने के लिए साइक्लोट्रॉन के अंदर इलेक्ट्रॉन को यूज़ नहीं करते। इसका मैथमेटिकल रीजन मैं आपको बताता हूँ कि क्या होता है। यहाँ पर मास जो है इनका क्या हो जाता है, that soon achieves m zero upon one under root one minus v square upon c square हो जाता है, where c is the velocity of, that is speed of light, and v is the velocity of the particle. When v becomes equal to c, जब v किसके बराबर हो जाएगा, c के हो जाएगा, तो मास क्या हो जाएगा यहाँ पे, mass of the particle, effective mass, इसको कहते हैं इफेक्टिव मास, ठीक है, इफेक्टिव मास। तो इफेक्टिव मास जो है, effective mass that becomes v जो है किसके बराबर हो गया, c स्क्वायर के बराबर हो गया ना, c square upon c square, तो ये होता है m zero upon zero, that becomes infinite. तो इसलिए इलेक्ट्रॉन जो है वो यूज नहीं किया जाता, इलेक्ट्रॉन इज नेवर यूज्ड। तो ये बात सबकी समझ में आ गई कि इलेक्ट्रॉन यूज नहीं करेंगे, केवल हैवी पार्टिकल जैसे प्रोटॉन न्यूट्रॉन वगैरह यूज किए जाते हैं साइक्लोट्रॉन में, ठीक है। तो जो ये तो आपने समझ लिया। अब आपको ये ध्यान रखना है कि जो, अ, न्यूक्लियर रिएक्टर्स होते हैं, न्यूक्लियर रिएक्टर्स में बेसिकली जो यूरेनियम रॉड्स हैं वो रहते हैं, और इसके अलावा उनको रिएक्शन को कंट्रोल करने के लिए यहाँ पर कैडमियम रॉड लगी रहती हैं, ठीक है। न्यूक्लियर चेन रिएक्शंस को कंट्रोल करने के लिए कैडमियम रॉड्स का यूज़ किया जाता है। Cadmium rods are used to control the chain reaction, ठीक है। एटम बॉम्ब जब भी एक्सप्लोड करता है तो वहाँ पे टेम्परेचर बहुत ज़्यादा राइज हो जाता है, ठीक है। देखो Nuclear Fusion प्रोसेस में जहाँ हैवी न्यूक्लियस को ब्रेक करते हैं ना लाइटर वन में, Nuclear Fusion में बिल्कुल उल्टा होता है। इसमें क्या होता है, दो या दो से ज़्यादा लाइट न्यूक्लियाई जो से वो उनको आपस में कंबाइन किया जाता है, और इस कंबाइन करने के अंदर जितनी एनर्जी रिलीज होती है, जितनी एनर्जी जब वो आपस में एक दूसरे के पास लाए जाते हैं तो एनर्जी रिलीज होती है, उस एनर्जी को हम लोग Nuclear Fusion बाइंडिंग एनर्जी कहते हैं। सो Nuclear Fusion प्रोसेस में क्या, क्या किया जाता है? In Nuclear Fusion process two or more light nuclei are combined together, ठीक है, two or more light nuclei are combined together which lead to the emanation of very very high और huge amount of release of energy, ठीक है। Nuclear Fusion प्रोसेस में जो एनर्जी रिलीज होती है that is much greater than that of nuclear fission process. Nuclear fusion process में ज़्यादा एनर्जी रिलीज होती है, ठीक है। तो एटम बॉम्ब में जो सी है Nuclear Fission प्रोसेस होता है, लेकिन हाइड्रोजन बॉम्ब के अंदर, हाइड्रोजन बॉम्ब में Nuclear Fusion प्रोसेस होता है, ये भी ध्यान रखेंगे। अब Nuclear Fusion प्रोसेस और कहाँ होता है? Nuclear Fusion प्रोसेस सन में होता है। सन में जो चेन रिएक्शन है वो Nuclear Fusion पे डिपेंड है। इसके अलावा स्टार्स में होता है, ठीक है। Nuclear Fusion प्रोसेस जो सा है basically it is of two types. एक ध्यान रखना है, एक में होता है कार्बन कार्बन साइकिल चलता है, कार्बन कार्बन साइकिल, और दूसरे के अंदर प्रोटॉन प्रोटॉन साइकिल होता है, प्रोटॉन प्रोटॉन साइकिल। तो ये कार्बन कार्बन साइकिल किससे लेकर कितने तक? ये 2 करोड़ से लेकर 20 करोड़ डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर जब होता है, 100 डिग्री सेंटीग्रेड पे पानी उबल जाता है, ध्यान रखना। यहाँ पे 2 करोड़ और 20 करोड़ डिग्री सेंटीग्रेड की बात करूँ, वहाँ पर क्या होता है, कार्बन कार्बन साइकिल चलता है, और ये नॉर्मली सन में होता है, ठीक है। और प्रोटॉन प्रोटॉन साइकिल चलता है स्टार्स में, जहाँ पे टेम्परेचर 20 डिग्री, 20 करोड़ डिग्री सेंटीग्रेड से 20 करोड़ डिग्री सेंटीग्रेड से ज़्यादा होता है, and sometimes it is in trillions of degrees, खरबों गुना, मतलब खरबों डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर होता है, वहाँ पे प्रोटॉन प्रोटॉन चलता है, ठीक है। तो अर्थ में जो कुछ भी आपको दिखाई देता है या जो मिलता है वो सबका सब हमारे को सन पे भी मिलेगा, स्टार्स में भी मिलेगा, लेकिन वहाँ पर ये प्लाज्मा फॉर्म है क्योंकि बहुत हाई टेम्परेचर होता है, ठीक है। तो एक चीज आपको ध्यान रखनी है, Nuclear Fusion प्रोसेस, Nuclear Fusion प्रोसेस के अंदर एक टर्मिनोलॉजी यूज, टर्मिनोलॉजी यूज करते हैं ITER, ठीक है। तो इसको कहते हैं international thermonuclear energy experimental reactor, international thermonuclear energy experimental reactor. जहां पर भी थर्मोन्यूक्लियर एनर्जी की बात आई है, आपको ध्यान रखना है, क्वेश्चन अगर आपके पास कहीं से भी आता है घुमा फिरा कर, आपने इस टर्मिनोलॉजी को ध्यान रखना है, थर्मोन्यूक्लियर, ठीक है। क्या ध्यान रखना है आपने? थर्मोन्यूक्लियर, थर्मोन्यूक्लियर एनर्जी का जो रिलेशन है that has to do with Nuclear Fusion process. अब Fuel के बारे में आते हैं। Fuel कहाँ कहाँ पर कौन कौन सा होता है? Nuclear Fusion के लिए जो Fuel यूज होता है दैट इज यूरेनियम 235 एंड 238, मैं बता चुका हूँ। Nuclear Fusion प्रोसेस के लिए हाइड्रोजन आइसोटोप यूज करते हैं, हाइड्रोजन, हाइड्रोजन आइसोटोप्स।
हाइड्रोजन के तीन आइसोटोप होते हैं, वन एच वन जो नॉर्मल हाइड्रोजन होता है, दूसरा ड्यूट्रियम होता है one H two, one H two deuterium, क्या कहते हैं इसको, deuterium, D E U T R I U M. और तीसरा होता है वन एच थ्री जिसको कहते हैं ट्रीटियम, ठीक है। अब देखो यहाँ पर दो तरह के मटेरियल, न्यूक्लियर मटेरियल्स दो तरह के होते हैं। कौन कौन से हैं न्यूक्लियर मटेरियल? एक फिसाइल होते हैं और दूसरे फिशनेबल होते हैं। Two types of material are use, fissile और दूसरे होते हैं फिशनेबल। फिसाइल मटेरियल वो होते हैं जैसे यूरेनियम 235, जो आसानी से एकदम थोड़ी सी भी आपने उसमें एनर्जी पार्टिकल इंट्रोड्यूस किया and the chain reaction process is started, तो उसे फिसाइल कहते हैं। फिशनेबल वो होते हैं जिसमें चेन रिएक्शन स्टार्ट की जा सकती है, लेकिन जब बहुत हाई एनर्जी पार्टिकल को उसमें इंट्रोड्यूस किया जाता है, मतलब जैसे हमारे पास एग्जांपल फिशनेबल के हो गए यूरेनियम 238 एंड Thorium, ठीक है, ये फिशनेबल हो जाते हैं। फिसाइल जिसमें आसानी से चेन रिएक्शन प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है, और फिशनेबल जिसमें स्टार्ट करना थोड़ा सा मुश्किल होता है। तो इंडिया के अब देखो थ्री स्टेज जो प्रोग्राम है उनके बारे में बात कर लेते हैं हम लोग। इंडिया थ्री स्टेज न्यूक्लियर प्रोग्राम। तो देखो इंडिया में यूरेनियम के तो बहुत कम वो है रिजर्व्स, इसलिए हमारे को आ, मतलब अगर दूसरे ऑल्टरनेटिव सोर्स जैसे Thorium मिल जाए तो उससे बढ़िया कुछ नहीं है, क्योंकि इंडिया में Thorium बहुत बड़ी मात्रा में है। But thorium is not a fissile material, therefore it is not easy to produce energy by nuclear fission process in thorium. तो इसके लिए क्या करना पड़ता है? तो इसके लिए पहले हमारे को it is required to convert it into a fissile material और fissile isotope. This is this and this is done by the process of transmutation, and this is done by the process of transmutation. Transmutation process है ट्रांस, ठीक है। तो इस ट्रांसम्यूटेशन प्रोसेस से Thorium को कन्वर्ट किया जाता है फिसाइल मटेरियल में। तो इंडिया के जो न्यूक्लियर थ्री स्टेज न्यूक्लियर प्रोग्राम है उसमें सबसे पहली स्टेज के अंदर यूरेनियम 238 यूज किया गया। यूरेनियम 238 यहाँ पे जो रिएक्टर था उस रिएक्टर का टाइप था, type of the reactor was P H W R, pressurised heavy water reactor. आपको बस ये ध्यान रखना है, FIRST STAGE में जो यूज किया था pressurised heavy water reactor first stage. इसमें मॉडरेटर के रूप में यूज किया जाता था, मॉडरेटर के रूप में डी टू ओ यूज किया जाता था, हैवी वाटर।
और कूलेंट के रूप में भी इसको यूज़ करते थे। कूलेंट भी जो है वो भी D T O, D two O ही यूज़ होता। ठीक है, तो पी एच डब्ल्यू आर जो सा है, this has, uh, this produced electricity during its FIRST STAGE of program, which ultimately produced plutonium 239 as byproduct. ठीक है, तो हमने FIRST STAGE के बारे में बात करी, अब Second STAGE देख लेते हैं। Second STAGE के अंदर यूज़ किया था Fuel के रूप में, जैसे FIRST STAGE में हमने Fuel किसको यूज़ किया था, यूरेनियम 238 को यूज़ किया था। Second STAGE में Fuel यूज़ किया था प्लूटोनियम। Fuel यहाँ पे प्लूटोनियम है। रिएक्टर का टाइप क्या है, reactor type is F B R, fast breeder reaction reactor, fast breeder reactor. Moderator इसमें यूज नहीं किया था, लेकिन कूलेंट के रूप में, कूलेंट जो इसको ठंडा करने के लिए है वो लिक्विड सोडियम यूज करते हैं। क्या करते हैं, लिक्विड सोडियम। इसके बाद Third STAGE आती है। Third STAGE में Fuel यूज किया जाएगा Thorium. Third STAGE में Thorium यूज किया जाएगा और इसका रिएक्टर टाइप होता है A H W R, A H W R, that is advanced heavy water reactor, advanced heavy water reactor. इसमें मॉडरेटर के यूज में, मॉडरेटर के रूप में यूज किया जाएगा डीमिनरलाइज्ड वाटर, डीमिनरलाइज्ड, और कूलेंट के रूप में डी टू ओ यूज किया जाएगा, हैवी वाटर। ठीक है, Thorium के लिए देखो आपको ये ध्यान रखना है, Thorium में, thorium is estimated to be 4 times more abundant than uranium. Uranium की अपेक्षा 4 गुना ज़्यादा यूज किया जाता है इसे, मतलब यूरेनियम जो Thorium है that is 4 times more abundant. और इंडिया में केरला में मोनाजाइट रॉक्स जो है उसमें बहुत ज़्यादा मात्रा में मिलता है, and it is abundant in India too, particularly in Kerala. Kerala में बहुत ज़्यादा मात्रा में मिलता है मोनाजाइट रॉक्स में। ठीक है, Thorium की आपको ध्यान रखना है कि इसकी जो एबंडेंस है वर्ल्ड ओवर क्या है, इंडिया में लगभग 21% है ये, ऑस्ट्रेलिया में 19%, यूएसए में 13% और टर्की में 11% है। इंडिया में भी सबसे ज़्यादा कहाँ पर मिल रहा है ये, this is found in Andhra Pradesh. फिर अलग-अलग स्टेज में अलग-अलग है, जैसे आंध्र प्रदेश में सबसे ज़्यादा है 31%, तमिलनाडु में 21%, ओडिशा में 20% है, केरला में 16% है, वेस्ट बंगाल में 10% है और झार-, झारखंड में भी बहुत बड़ी मात्रा में मिलता है। अब NUCLEAR ENERGY Parks in India में कहाँ कहाँ पर है, इनके बारे में देख लेते हैं।
Nuclear energy parks, nuclear energy parks in in are in Kudankulam Tamil Nadu, Jaitapur Maharashtra, Mithi Virdi Gujarat, Kovvada Andhra Pradesh, Haripur West Bengal, Kumhariya या गोरखपुर उत्तर प्रदेश, बारगी मध्य प्रदेश, मारकंडी ओडिशा, भीमपुर मध्य प्रदेश, मेड्रास तमिलनाडु, माही बांसवाड़ा राजस्थान। जैतापुर में there are six nuclear parks, छह न्यूक्लियर पार्क्स हैं जैतापुर में, ठीक है, six nuclear parks and this is third generation nuclear plant. Jaitapur में जो है that is third, मतलब Thorium को यूज करेगा, थर्ड जनरेशन का मतलब nuclear plant which is based on Europe, European pressurized reactors. France और इंडिया के एग्रीमेंट से बन रहा है ये जैतापुर का, और इसकी डिजाइनिंग का काम किया है अरीवा ने, कंपनी अरीवा ने। It is designed by Areva of France. और ये छह में से हर एक की कैपेसिटी कितनी है? 1650 मेगावाट। कुल मिलाकर के कितनी हो जाती है इन छह की? 9990 मेगावाट। ये जब काम शुरू करेगा तो it is it it is the largest nuclear power generating in the world. लेकिन प्रॉब्लम ये थी कि बीच में काम रुका हुआ था क्योंकि इन्वायरमेंटलिस्ट जो है वो अपने कंसर्न्स लेकर के आ गए थे कि it is leading to the loss of land and destruction of ecology, ठीक है, and it is going to harm the Western Ghat region. ये सब रीजंस की वजह से थोड़ा इसमें प्रॉब्लम आ गई थी। दूसरा जो सा है that is Kudankulam nuclear plant, ये तमिलनाडु के तिरुनेलवेली डिस्ट्रिक्ट के अंदर है। और ये तिरुनेलवेली में जो कुंदकुलम प्लांट बना है this is with due to agreement between India and Russia. ये नाम ध्यान रखना है कि कौन सा किसके उससे बना हुआ है। इंडिया और रशिया के बीच में 1989 में एक एग्रीमेंट था, उसके बाद बना ये। And it is under the surveillance of Nuclear Power Corporation of India, NPCIL, Nuclear Power Corporation of India.
ये ध्यान रखेंगे आप लोग। इसके बाद नेक्स्ट आता है I T E R. अभी हमने डिस्कस किया था, मेंशन किया था I T E R, international thermonuclear experimental reactor. So इसमें Nuclear Fusion प्रोसेस के थ्रू ये जो है एक्सपेरिमेंटल रिएक्टर, इसमें Nuclear Fusion प्रोसेस के थ्रू Nuclear ENERGY को प्रोड्यूस करने की, अ, उसके बारे में देखा जाएगा, पॉसिबिलिटी क्या है इसको देखा जाएगा। अच्छा, अब Nuclear ENERGY के जो दूसरे यूजेस हैं उनके बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। देखो, सबसे पहला जैसे फर्टिलाइजर के लिए है, ठीक है, तो फर्टिलाइजर्स में एक हमारे पास आता है N fifteen and phosphorus nitrogen fifteen and phosphorus thirty two. दूसरा इंसेक्ट कंट्रोल, ठीक है, इंसेक्ट कंट्रोल में भी इनको यूज किया जाता है, sterile insect technology, and it, it involves the rearing of large number of insects followed by irradiation of their eggs with gamma radiation before hatching, leading to their sterilization. ठीक है, उनको इनफेक्टिव बनाने के लिए। फिर फूड पैकेजिंग इंडस्ट्री में इसका यूज है, इसमें भी इरेडिएशन से फूड पैकेजिंग को, फूड्स को जो है वो प्रिजर्व किया जाता है फूड पैकेजिंग इंडस्ट्री के अंदर। अच्छा, फिर Nuclear ENERGY के through we can find out the water resources. ठीक है, ये सब चीजें आपको ध्यान रखनी है। मेडिसिन में मेनली है इसका, एक और देख लेते हैं मेडिसिन में जो यूज किए जाते हैं, दैट इज टेक्नीशियम 99, टीसी 99, ये ध्यान रखना मेडिसिन ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। ठीक है, TC 99 this is used to indicate tumours. Then cobalt 60, this is used to detect cancer. Iodine, इन सब के नाम ध्यान रख लेना। 131 थायराइड कैंसर के लिए यूज करते हैं। देन इरिडियम 192 ब्रेस्ट कैंसर के लिए। समारिन 153 एंड फॉस्फेट कॉम्प्लेक्स, ये this is use to relieve the pains of secondary cancer. Secondary cancers के पेन को रिमूव करने के लिए, रिलीज करने के लिए, रिलीव करने के लिए इनका यूज किया जाता है। क्या है वो? सेमेरिन 153 एंड फॉस्फेट। और फिर टी ए टी है, देन मेडिसिन में जो T A T, that is targeted alpha therapy, targeted alpha therapy for controlling dispersed cancers, for controlling dispersed cancer. ऐसी एक चीज आपको ध्यान रखनी है कि, अ, कार्बन 14 किस लिए यूज करते हैं? रेडियो एक्टिव डेटिंग के लिए। किसी भी फॉसिल की एज को पता करना होता है, is used to determine the age of a fossil, determine the age of a fossil. Fossil मतलब, अ, जैसे जो कभी जिंदा रहे होंगे और आज उनकी डेथ हो गई थी कभी किसी समय में, तो उनके जो रिमेन्स होते हैं, हड्डियाँ वगैरह जिसमें कार्बन कंटेंट होता है, उनको फॉसिल बोलते हैं। इसी तरह से स्मोक को डिटेक्ट करने के लिए हम लोग यूज करते हैं americium, americium A M E R I C U M, americium 241 for smoke detector. This is use as a smoke detection. क्योंकि ये टॉपिक आपका कंप्लीट हो गया है सारा, ठीक है। अब हमारा नेक्स्ट जो है, जो अगला टॉपिक होगा, that will be space technology.
You can join us for further courses like our foundation course for 2023-2024 for UPSC or state PCS. You can join us for the test series for prelims cum mains for UPSC as well as state PCS. And even you can join us for subject specific classes which are also available at Radiance IAS. For any detail, you can contact us on the given numbers in the description box. Thank you.